Hello friends, welcome to model school Rajgarh. दोस्तों, मॉडल स्कूल राजगढ़ लेके आया आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट न्यूज़। दोस्तों, वर्षों से अंतर जनपदी ट्रांसफ़र का इंतज़ार करने वाले शिक्षकों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। दोस्तों, बेसिक शिक्षा के जो निदेशक हैं डॉक्टर सर्वेंद्र विक्रम बहादुर सिंह ने अंतर जनपदी जो ट्रांसफ़र है उसको खोल दिया है। अगर आप प्राइमरी स्कूल में या अपर प्राइमरी स्कूल में शिक्षक हैं तो दोस्तों अब आपके एक ज़िले से दूसरे ज़िले के जाने के रास्ते खुल चुके हैं। तो आते हैं दोस्तों उस शासनादेश के एक एक बिंदु पे गौर करते हैं जिसमें ये सारी बातें वर्णित हैं। लेकिन इससे पहले एक निवेदन है, एक आह्वान है कि अगर आपने इस मॉडल स्कूल राजगढ़ के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो दोस्तों कर लें, क्योंकि हम आपके लिए लेके आते हैं एजुकेशनल मोहक वीडियोज़। तो आते हैं दोस्तों उस शासनादेश पे जिसमें एक एक बातें लिखी हुई हैं। ये दोस्तों शासनादेश है, इसके प्रेषक शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश लखनऊ हैं और इन्होंने दोस्तों भेजा है अपर मुख्य सचिव बेसिक शिक्षा शिक्षा अनुभाग पाँच उत्तर प्रदेश शासन लखनऊ। पत्रांक संख्या भी दिया गया है दोस्तों, शिक्षा निदेशक basic one nine eight zero six dash zero nine और ये डेट है टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी, दिनांक पंद्रह छः दो हज़ार उन्नीस। और ये है विषय शैक्षिक सत्र 2019-20 हेतु अध्यापक अध्यापिकाओं के अंतर्जनपदीय स्थानांतरण के प्रस्ताव का प्रेषण। अब आते हैं शासनादेश में क्या बात लिखी है। शैक्षिक सत्र 2019-20 हेतु उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन संचालित विद्यालयों में कार्यरत अध्यापक अध्यापिकाओं के अंतर्जनपदीय स्थानांतरण के लिए निम्नवत स्थानांतरण नीति ये है दोस्तों ट्रांसफ़र पॉलिसी नंबर एक का। ऐसे नियमित पुरुष शिक्षकों को अपने तैनाती या कार्यरत जनपद में 31 मार्च तक यानी 31 मार्च 2019 तक पाँच वर्ष की संतोषजनक सेवा आपने पूर्ण किया हो, वे अंतर्जनपदीय स्थानांतरण आवेदन करने के लिए पात्र होंगे। दिव्यांग पुरुष शिक्षक को कार्यरत जनपद में पाँच वर्ष की ये जो अनिवार्य सेवा अवधि है इससे छूट रहेगी। वे अपने अंतर्जनपदीय स्थानांतरण हेतु आवेदन कर सकेंगे। महिला शिक्षिकाओं को अंतर्जनपदीय स्थानांतरण हेतु ये पाँच वर्ष की जो टर्म्स एंड कंडीशन है उनके ऊपर नहीं लागू होती। बहुत बड़ी छूट जो है महिला शिक्षिकाओं को दोस्तों दे दिया गया कि वो पाँच वर्ष का टर्म एंड कंडीशन नहीं लागू होगी, अपने दोस्तों जनपद में, वांछित जनपद में, इच्छित जनपद में जा सकती हैं। महिला शिक्षिकाएं जिनका वेतन भुगतान नियमित रूप से हो रहा है वे आवेदन करने हेतु ही पात्र होंगी। जिन अध्यापक या अध्यापिकाओं के विरुद्ध अनुशासनात्मक कार्रवाई गतिमान हो, संबंधित जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा उनका आवेदन पत्र बिल्कुल सत्यापित या अग्रसारित नहीं किया जाएगा। अंतर्जनपदीय स्थानांतरण की प्रक्रिया जनपद स्तरीय स्थानांतरण एवं समायोजन के पश्चात प्रारंभ की जाएगी। इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों ये पहले यहाँ पे जनपद स्तर पे स्थाना स्थानांतरण होगा, समायोजन होगा। उसके बाद जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों रिक्तियों का विवरण 10 जुलाई 2019 तक उनसे लिया जाएगा। फिर आगे चलते हैं दोस्तों। उक्त रिक्तियों में तदवर्ष 23 मार्च 2019 तक सेवानिवृत्त, पदोन्नत, आकस्मिक मृत्यु, त्यागपत्र आदि के फलस्वरूप होने वाली रिक्तियों को भी शामिल किया जाएगा। जनपद की रिक्तियों का विवरण एनआईसी की वेबसाइट पर प्रकाशित किया जाएगा। इस हेतु परिषद द्वारा प्रदेश के बहुप्रसारित दो समाचार पत्रों में अंतर्जनपदीय स्थानांतरण हेतु विस्तृत समय सारणी निर्धारित वेबसाइट का उल्लेख करते हुए प्रकाशन किया जाएगा। अंतर्जनपदीय स्थानांतरण हेतु समस्त आवेदन दिनांक 15 जुलाई से 22 जुलाई 2019, याद करिए दोस्तों, इसको याद रखिए, नोट कर लीजिए, 15 जुलाई से 22 जुलाई के मध्य प्राप्त कर लिए जाएंगे तथा 31 जुलाई तक हर हाल में ये प्रक्रिया पूर्ण कर ली जाएगी। यानी अंतर्जनपदीय स्थानांतरण आपका 31 जुलाई 2019 तक पूरा हो जाएगा। अंतर्जनपदीय स्थानांतरण हेतु इच्छुक एवं आहार अध्यापकों द्वारा निर्धारित वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन प्रा, प्राप्त लिया जाएगा, जिसमें अध्यापकों द्वारा अधिमान क्रम में तीन जनपदों का विकल्प प्रस्तुत करना पड़ेगा। तीन जनपद आपको प्रायोरिटी के क्रम में, प्रेफरेंस के क्रम में रखना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा। स्थानांतरण चाहने वाले महिला या पुरुष अध्यापकों का स्थानांतरण आवेदित या विकल्प दिए गए जिले में उनके अधिमान के क्रम में प्रथम विकल्प एवं रिक्तियों की उपलब्धता के आधार पर किया जाएगा। तत्पश्चात रिक्तियों की उपलब्धता के आधार पर उनका स्थानांतरण उनके द्वारा दिए गए द्वितीय या तृतीय विकल्प के आधार पर किया जाएगा। पहला आ, कोशिश की जाएगी पहला विकल्प हो रिक्तियों के क्रम में, और अगर नहीं रहेगा पहला तो दूसरा तीसरा विकल्प के आधार पर भी दोस्तों किया जाएगा। ऐसे जनपद जहां शिक्षकों की रिक्ति स्वीकृत पद के सापेक्ष पंद्रह परसेंट से अधिक है, वहां से अंतर्जनपदीय स्थानांतरण में अध्यापक अध्यापक अध्यापिकाओं को हटाया नहीं जाएगा। जहां पे ये टेक्निकल पॉइंट है, ऐसा जिला जहां शिक्षकों शिक्षकों की रिक्ति स्वीकृत पद जो वहाँ पे स्वीकृत पद है उसके सापेक्ष पंद्रह प्रतिशत से अधिक है, वहाँ से अंतर्जनपदीय स्थानांतरण में अध्यापक या अध्यापिकाओं को दोस्तों हटाया नहीं जाएगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र में अंकित विवरण या तथ्यों से संबंधित प्रमाणित अभिलेख आवेदन पत्र के साथ अपलोड किए जाएंगे। जो भी आप डिटेल्स देंगे उसको आप ऑनलाइन आवेदन के साथ उसको अपलोड अपलोड करेंगे। उदाहरण के लिए विकलांगता या असाध्य रोग के आधार पर किए गए आवेदन पत्र के साथ मुख्य चिकित्सा अधिकारी का इस आशय का प्रमाण पत्र अपलोड किया जाना आवश्यक होगा कि उत्तर प्रदेश में असाध्य रोग के निःशुल्क उपचार हेतु नियमावली 2013 में वर्णित असाध्य रोग यथा कैंसर, हृदय रोग, लीवर रोग, किडनी रोग ये माने जाएंगे। अंतर्जनपदीय स्थानांतरण हेतु आहार माने गए ऑनलाइन आवेदन पत्रों में से वरीयता के आधार पर स्थानांतरण किए जाएंगे। वरीयता निर्धारण हेतु गुणांक दिए जाएंगे। दोस्तों विकलांगता अगर स्वयं है, सेवा में आने से पहले या बाद में हुई दस नंबर मिलेगा। पारिवारिक सदस्यों की विकलांगता पति पत्नी या बच्चे पाँच अंक मिलेगा। असाध्य या गंभीर बीमारी मात्र स्वयं पति पत्नी या बच्चे पाँच अंक मिलेगा। महिला अध्यापिका अगर है तो पाँच अंक मिलेंगे।
सेवा के प्रत्येक पूर्ण वर्ष के लिए एक अंक निर्धारित है। अधिकतम सेवा अगर आपने 35 साल किया है तो 35 अंक मिलेंगे। उपर्युक्त के संदर्भ में यदि जो है आपका गुणांक बराबर हो जाता है तो नियुक्ति तिथि में वरिष्ठतम जो होगा उसको दोस्तों वरीयता दी जाएगी। आगे चलते हैं। अध्यापकों के पारस्परिक म्यूचुअल भी ट्रांसफ़र किए जाएँगे। म्यूचुअल ट्रांसफ़र में कार्यरत जनपद में पाँच वर्ष के ठहराव का प्रतिबंध लागू नहीं होगा। यहाँ पे इम्पोर्टेंट चीज़ आप नोट कर लीजिए कि म्यूचुअल ट्रांसफ़र अगर आप कराते हैं तो ये पाँच वर्ष का जो एक स्थान पे ठहराव का जो टर्म्स एंड कंडीशन है दोस्तों वो लागू नहीं होगा। अंतर्जनपदीय स्थानांतरण शैक्षिक वर्ष में केवल एक बार ही किए जाएँगे। यदि पति पत्नी दोनों में से कोई एक उत्तर प्रदेश सरकार की सरकारी सेवा में हो तो जनपद में रिक्तियों की उपलब्धता की दशा में उन्हें यथासंभव एक ही जिला दे दिया जाएगा। अंतर्जनपदीय स्थानांतरण जनपद में रिक्तियों की उपलब्धता के अनुसार किए जाएँगे। अंतर्जनपदीय स्थानांतरण अधिकार के रूप में मान्य नहीं होगा। आप राइट नहीं कर सकते कि हमारा हो ही। अंतर्जनपदीय स्थानांतरण के फलस्वरूप स्थानांतरित होने वाले अध्यापकों को प्रत्येक दशा में आदेश निर्गत होने के दस दिन के अंतर्गत तैनाती के जनपदों से अदेयता प्रमाण पत्र प्राप्त कर नवीन जनपद में कार्यभार ग्रहण करना अनिवार्य होगा। दस दिन के अंदर आपको ज्वाइन करना पड़ेगा नो ड्यू सर्टिफिकेट लेकर, अन्यथा की दशा में आपका स्थानांतरण स्वतः ही निरस्त हो जाएगा। अंतर्जनपदीय स्थानांतरण के फलस्वरूप नवीन जनपद में स्थानांतरित होने वाले अध्यापक या अध्यापिकाओं की वरिष्ठता का निर्धारण उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा अध्यापक सेवा नियमावली नियमावली उन्नीस सौ इक्यासी के नियम बाईस दो के अनुरूप किया जाएगा। किसी भी विद्यालय के बंद या एकल होने की दशा में स्थानांतरित अध्यापक तब तक रिलीव नहीं किया जाएगा जब तक उस विद्यालय में अध्यापक की व्यवस्था न हो जाए। अंतर्जनपदीय स्थानांतरण हेतु आवेदन केवल ऑनलाइन स्वीकार किए जाएँगे। मैनुअल आवेदन पत्र जैसे रजिस्ट्री, स्पीड पोस्ट, कुरियर इत्यादि स्वीकार नहीं किए जाएँगे। आवेदन पत्र निर्धारित प्रक्रिया अनुसार त्रुटि रहित भरने की ज़िम्मेदारी संबंधित अध्यापक या अध्यापिका की होगी। त्रुटिपूर्ण अपूर्ण आवेदन पत्र का विचार नहीं किया जाएगा। आवेदन के अंतिम तिथि के उपरांत भी कोई संशोधन ग्राह्य नहीं होगा। ऑनलाइन आवेदन भरे हुए आवेदन पत्र का प्रिंट आउट संबंधित अध्यापक द्वारा जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय को दो प्रतियों में उपलब्ध कराया जाएगा, जिन, जिनकी प्राप्त रसीद जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय द्वारा अध्यापक को दे दी जाएगी। तो दोस्तों वहाँ दो प्रति में आप जो है बीएसए ऑफिस में जमा कर दीजिए, उसकी रिसीविंग ले लीजिए। फिर संबंधित जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी इस प्रकार प्राप्त ऑनलाइन आवेदन पत्रों में अंकित विवरण तथ्यों का कार्य कार्यालयीय अभिलेखों से सत्यापन की कार्रवाई सुनिश्चित करेंगे। संबंधित जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा सत्यापित आवेदन पत्रों की प्रिंटेड कॉपी आवश्यक संलग्न को साक्ष्यों सहित आवेदन पत्र भरने की तिथि से एक सप्ताह की अवधि के अंदर आवेदन पत्र की एक प्रति अपने कार्यालय में सुरक्षित रखेंगे तथा एक सचिव बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय। तो दोस्तों दो प्रति में जो आप फॉर्म देंगे उसको बी एस एस आप अपने एक ऑफिस में रखेंगे, एक सचिव बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय प्रयागराज को अनिवार्य रूप से उपलब्ध करा देंगे। और इस आशय का प्रमाण पत्र भी परिषद मुख्यालय को देना पड़ेगा कि जनपद में अंतर्जनपदीय स्थानांतरण से कितने प्रिंटेड ऑनलाइन दोस्तों आवेदन प्राप्त हुए।
तो उसमें कितने प्राप्त हुए, कितने निरस्त हुए, वो बी एस साहब देंगे और वो उसकी एक सूची आपको जो है वहाँ पे सचिव बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय प्रयागराज को भी उपलब्ध कराई जाएगी कि इनका किन कारणों से हमने आवेदन निरस्त कर दिया। हम्म, बेसिक शिक्षा अधिकारी उसका डिटेल्स भी देंगे कि ये कारण है। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा संबंधित अध्यापक से इस आशय का भी शपथ पत्र लिया जाएगा कि संबंधित अध्यापक द्वारा स्थानांतरित जनपद में अपनी ज्येष्ठता का दावा प्रस्तुत नहीं किया जाएगा। वहाँ आप जहाँ जाएंगे आप ये नहीं कहेंगे कि हम यहाँ पे सीनियर हैं। ग्रामीण क्षेत्र से नगर क्षेत्र और नगर क्षेत्र से ग्रामीण क्षेत्र में स्थानांतरण दोस्तों नहीं होगा। कुछ जिले हैं, विशेष जिले, इनको ध्यान दीजिए। जिन एस्पिरेशनल जनपद जैसे सिद्धार्थनगर है, आपका श्रावस्ती है, बहराइच है, सोनभद्र, चंदौली है, फतेहपुर है, चित्रकूट है, बलरामपुर, यहाँ कुल स्वीकृत पदों के 10 परसेंट से अधिक रिक्ति हो, वहाँ से अध्यापकों को हटाया नहीं जाएगा। ये ध्यान दीजिएगा, यहाँ टेन परसेंट से अधिक जो है रिक्तियाँ हैं अगर, तो यहाँ से हटाया नहीं जाएगा। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा अंतर्जनपदीय स्थानांतरण के फलस्वरूप जनपद में आए हुए अध्यापकों की तैनाती शासनादेश दिया गया है। संख्या दोस्तों के प्रस्तर तीन में जिलाधिकारी की अध्यक्षता में कमेटी, वहाँ पे जहाँ आप जाएंगे वहाँ जिलाधिकारी एक कमेटी गठित करेंगे, उसके बाद आपको उस जिले में तैनाती दे, दे दी जाएगी। अध्यापकों के अंतर्जनपदीय स्थानांतरण की समस्त कार्रवाई दोस्तों पूरी पारदर्शिता के साथ 31 जुलाई 2019 तक पूरी कर ली जाएगी। बहुत बड़ी बात है। स्थानांतरण हेतु निर्धारित अंतिम तिथि के पश्चात कोई भी अंतर्जनपदीय स्थानांतरण सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा नहीं किया जाएगा। कृपया शासन उक्त प्रस्ताव पर विचारोपरांत निर्णय लेने का कष्ट करे। तो दोस्तों ये रही पूरी डिटेल्स आपके सामने प्रस्तुत की। ये न्यूज़ आपको कैसी लगी? अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी हो, आपके, आपको ट्रांसफ़र में खुशी आपको मिली हो कि ये योगी सरकार ने एक आपको अपने ज़िले में जाने का पुनः मौका दे दिया है, तो दोस्तों इस न्यूज़ को ज़रूर लाइक करना, चैनल पे कमेंट करना। और दोस्तों अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हम लेके आते हैं आपके लिए मोहक शैक्षिक videos. Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.